दूर किसी जंगल में बहुत सारे पक्षी रहते थे उन दिनों उस जंगल में बहुत ज्यादा दाना पानी था इसलिए किसी भी पक्षी को दाने और पानी की कोई चिंता नहीं थी हर कोई अपनी ही मोज मस्तियों में लगा हुआ था धूप अच्छी निकली हुई थी जब पक्षी एक पेड़ पर बैठे हुए थे वहां पर एक कव्वी आ जाती है नमस्ते पक्षीयों तुम कौन हो जे मेरा ना चिंकी है और मैं साथ वाले जंगल से आई हूँ वो असल में इस पेड़ पर मैं गोंसला बनाना जाती हूँ लेकिन हम किसी अजनबी पक्षी को यहां रहने नहीं देंगे क्योंके मैंने और कबूतर ने अंडे दिये है मैं अजनबी नहीं हूँ मैं गोरी कवी जो इसी जंगल में रहती है वो ही जिसके पती का नाम कालू है की सहेली हूँ हम कैसे मानने कि तुम गोरी की सहेली हो मैं अभी गोरी को ले आती हूँ, आप मुझे बता दे कि वो कहां से मिलेगी, मैं इस जंगल में पहली बार आई हूँ ना, इसलिए मुझे ठीक से पता नहीं है, कि गोरी कहां रहती है, वो गोरी कवी तो इस समय अपने घोंसले में ही होगी, वो देखें, सामने जो बड़ा सा प पेड़ है, उसी के उपर है गोरी और कालू का गोंसला, बलके आप ऐसा करें, यहां ही रहें, मैं अभी गोरी को ले कर आती हूँ, और रानो जुडिया गोरी कवी को लेने चली जाती है, गोरी तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें लेने आई हूँ, कहां चलो तुमारे अब कहीं भी नहीं जा सकती, एक तो मुझे नीदा रही है, और दूसरा कालू भी नहीं है गोंसले में, मेरे गोंसले में धेर सारा भोजन पड़ा है, मैं नहीं चाहती कोई मेरा भोजन चुरा कर ले जाए, गोरी हमारे जंगल में कोई चोर नहीं है सवाए, खामोश क्यों हो वो तुम्हारी बच्पन की सहिली है वो तोते और कबूतर वाले प्यर पर गोंसला बनाना जाती है लेकिन तोता नहीं मान रहा क्योंकि उनके अंडे पड़े हैं गोंसला में और वो किसी अजनबी पर विश्वास नहीं कर सकते नाम क्या है उसकवी का? उसका नाम चिंकी है क्या कहा चिंकी? मेरी चिंकी कहा है? मुझे चल्दी से उसके पास ले जाओ और फिर गोरी कवी रानो जुडिया के साथ चली जाती है चिंकी, चिंकी मेरी प्यारी सहिली तुम यहां कैसे? आज तो मेरे मन की मराद पूरी होगी है जो तुम मुझे मिलने आ गई तुम अकेली आई हो, पती नहीं आया तुम्हारा आप सबने मेरी सहिली की कोई सेवा भी की है कि ऐसे ही बातों में टाइम जाया कर रहे हो गोरी, तुम खुद ही सवाल पे सवाल किये जा रही हो किसी दूसरे को भी बोलने का मुका दे दो ये तुम्हारी सहिली गोसला बनाना चाहती है हमारे पेड़ पर चिंकी, तुम यहां क्यों गोसला बनाना चाहती हो अपना जंगल क्यों छोड़ाई और तुम्हारा पती गोरी, उस नकटू का तो नाम ही न लो मेरा विवाज जिस दिन से उस से हुआ था मैंने तो एक दिन भी सुक में नहीं गुजारा मैं तुम्हें उसके जुलम के कौन कौन से बात बताओं बस अब मैंने भी फैसला कर लिया है कि मैं उसके साथ कभी नहीं रहूंगी इसलिए मैं वो चंगल ही छोड़ाई हूँ मेरे अंड़े होने वाले हैं इसलिए मैं जल्दे-जल्दे अपने लिया गौनसला बनाना चाहती हूँ जब मैं इस चंगल में आई तो मुझे ये वाला पेड़ नचराया मैंने सोचा इसके उपर ही गोंसला बना लेती हूँ लेकिन ये पक्षी नहीं मा रहे इस समय में बहुत मसीबत में हूँ बलीज मेरी मदद करें आज तो मुझे अपने सिहित भी अच्छी नहीं लग रही चिंकी ऐसा कहते हुए रोने लग जाती है चिंकी बहन आप लीज ना रोए हम सब आपके साथ हैं तोते आप लीज पेड़ पर चिंकी को गोंसला बनाने दें हाँ हाँ चिंकी तुम बना लो गोंसला हमारे अंडे भी पड़े हैं गोंसलों में ये जगा बहुत से रक्षत है बलकि हम सब तुम्हारे मदद करते हैं गोंसला बनाने में चिंकी मुझे तो तुम्हारा रंग भी पीला पीला लग रहा है और कमजोर भी कितनी ज़्यादा लग रही हो रानो तुम दोती और कबुतर को साल लेकर चिंकी के लिए गोंसला बना दो मैं इसे लेकर तुम्हारे गोंसले में बैजाती हूं और इसका ख्यार लगती हूं गोरी हाँ ये ठीक है तुम ऐसा ही करो और हाँ मेरे गोंसले में थोड़ा सा फल और दाना पड़ा है तुम उसे चिंकी को खला देना हम जल्दी से गोंसला बना लेते हैं और फिर रानो जडिया गोंसले के लिए समान लाने के लिए तोते और कबूतर को लेकर चली जाती है और गोरी चिंकी के साथ रानो के गोंसले में चली जाती है चिंकी बहुत बड़ी एक्ट्रिस हो तुम आखिर सहेली किसकी हूँ अच्छा अब मुझे साथ साथ बताओ यहां क्यों आई हो तुम गोरी वो जो है ना मेरा पती बहुत खरूस है हर समय मेरे पीछे ही पड़ा रहता है के के काम वाम किया करूँ चोरी ना किया करूँ गोंसले की मरमत में मेरी मदद करो मुझे से नहीं होते ऐसे काम इसलिए मैं उसे ही छोड़ाई हूँ लेकिन मेरे अंडे भी होने वाले है और मुझे किसी ऐसे सरक्षत पेड़ की दलाश थी यहां पहले से पक्षियों ने अंडे दिये हो ताके मेरे अंडे भी सरक्षत रहे जब मैं इस जंगल में आई तो मुझे यह वाला पेड नजर आया तो मैंने दिल में ठान ली कि गोंसला तो इसी पेड़ पर बनाऊंगी वैसे गोरी तुम्हारे जंगल के पक्षि है बहुत अच्छे और मासूम कैसे मेरी बातों में आगे तुम्हारे तो वैसे बड़ी मुझे होंगी इस जंगल में हाँ चिंकी मेरी बड़ी मुझे है अब मुझे इस बात की बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है कि तुम आगे हो इस जंगल में अब मिलकर बुद्धू बनाया करेंगी इन पक्षियों को ऐसा कहकर वो दोनों जोड़ जोड़ से हंसती है दूसरी तरफ रानोचिडिया, कबूतर और तोता चिंकी के लिए बहुत अच्छा और मजबूत घंसला बना देते है चिंकी हमने तुम्हारा घंसला बना दिया है अब तुम अपने घंसले में जा सकती हो चिंकी कवे तुरंद ही अपने घंसले में चरी जाती है ऐसे ही रात हो जाती है और सापक्षी अपने अपने घंसले में सो जाते है अगली सुभो चिंकी एक अंडा देती है और गोरी मूँ अंधेरे ही चिंकी से मिलने आ जाती है शिंकी अब तुम्हें अपने अंडे पर ज्यादा बैठना होगा गोरी लेकिन मैं इतना नहीं बैठ सकती मुझे तो सहरे करने में मजाता है आज तो तुम देखो बातल भी आ रहे हैं लगता है कि आज बारिश जरूर होगी हम दोनों खौब नहाएंगे बारिश में ये तोता और कबूतर कहां गे हैं वो दोनों दाने की दिलाश में गे हैं मुझे से कहकर गे हैं कि मैं उनके अंडों का भी ख्यार रखूँ वो मेरे लिए दाना ले आएंगे अभी वो ऐसे बातें कर ही रही होती हैं के गहरे पादल आ जाते हैं और साथ ही बारिश भी शुरू हो जाती है गोरी मेरी प्यारी से हेली अब तुम ही बताओ ना हम क्या करें इतनी अच्छी बारिश में तो मैं कभी भी गौंसले में नहीं बैठ सकती अम मैं संड़े पर कैसे बैठूँ तुम्हारा दमाग तो बहुँआ शातर है प्लीज कोई उपाई बताओ ना उपाई अच्छा सोचने दो मुझे हाँ तुम ऐसा करो अपना अंडा पानी में फैंक दो गोरी कुछ शरम करो ये मैं कैसे कर सकती हूँ पहले पुरी बात उसन लो हम ऐसा करते हैं कि तुम्हारा अंडा कबूतर का अंडा और तोते का अंडा एक साथ ही पानी में फैंक देते हैं और तुम्हारे अंडे पर नशान लगा देते हैं इससे हमें पता रहेगा कि ये तुम्हारा अंडा है और फिर गोरी कवई अपना सारा प्लैन चिंकी को बिताती है जिसे सुनकर चिंकी भी बहुत खुश होती है और फिर वो जल्दी जल्दी तीनों अंडे पाने में रख देती है और वहां से चली जाती है तोता और कबूतर जैसे ही वापस आते हैं अपने अंडों को नीचे पड़ा देख बहुत परेशान होते है यह हमारे अंडे नीचे कैसे गिर गे आर तो सरफ हलकी हलकी बारिश हो रही है कोई हवा तक नहीं चल रही फिर ऐसे कैसे हो गया और यह चिंकी कहां चली गई है कबूतर भी बहुत परेशान था चिंकी और गोरी भी वहां आ जाती है हाई हाई यह हमारे अंडे नीचे कैसे गिर गे चिंकी हम तुम्हें अंडों के पास रहने का कह कर गे थे फिर तुम कहां चली गई कबूतर भेया मेरा मन बहुत कबिराने लग गया था मैं तो गोरी को लेने चली गई थी उनकी आवाजें सुनकर रानो जुडिया भी वहां आ जाती है तोता रानो जुडिया को सारी बात बताता है तोते अब ये कैसे पता चलेगा कि कौन सा अंडा किस पक्षी का है वाणो बहन मुझे तो खुद समझ नहीं आ रही वैसे मेरे पास एक उपाए है आप ऐसा करें कि तीनो एक एक अंडा ले ले बाद में जिस जिस अंडे से बच्चा निकलेगा उसका तो पता चल जाएगा ना कि ये किस पक्षी का बच्चा है तो वो पक्षी अपना बच्चा ले लेगा वैसे गोरी में बात पिलकुल ठीकी है चिंकी चलो पहले तुम एक अंडा उठा लो और जब चिंकी अंडों के पाच आती है तो उसे अंडे पर किसी किसम का नशान दिखाई नहीं देता वो बहुत परिशान होती है चिंकी जल्दी करो अंडा उठा लो अंडों का जारा देर पानी में रहना ठीक नहीं है फिर चिंकी अंडा उठा कर अपने गोंसले में चली जाती है फिर उसके बाद कबूतर और तोता भी एक एक अंडा उठा कर अपने अपने गोंसन में चले जाते हैं गोरी हमने अंडे पर जो निशान लगाया था वो तो पाने की वज़ा से मिट गया अब कैसे पता चलेगा कि मेरा अंडा कौन सा है कहीं यही मेरा असली अंडा ना हो चिंकी एक तो तुम वहम बहुत करती हो अंडे तीन थे और मुझे पूरा विश्वास है यह तुम्हारा अंडा नहीं होगा अब चलो थोड़ी सी अवारा गर्दी कर कियाते हैं पहले भी इतना अच्छा मोसम का मज़ा हमने अंडों के चकर में बरबाद कर दिया है गोरी और चिंकी दोनों अबारा गर्दी करने निकल जाती है ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और एक दिन तोते के अंडे से बच्चा बाहिर आता है और तोता बहुत हेरान होता है क्यूंके वो तोते का ही बच्चा था जबके चिंकी ये देख बहुत परिशान हो जाती है गोरी तोते वाले अंडे से उसी का बच्चा बाहिर आया है कहीं ऐसा तो नहीं है कबूतर के पास भी उसका अपना ही अंडा हो मैं तो इस अंडे पर एक दिन भी नहीं बैठी हूँ चिंकी तुम ऐसे ही परिशान हो रही हो मुझे पूरा विश्वास है कबूतर के गोंसले में तमहारा अंडा ही है गोरी की बात सुनकर चिंकी को थोड़ा होसला होता है अगले रोज कबूतर का अंडा भी फूर जाता है और उसमें से भी कबूतर का बच्चा ही निकलता है अब तो चिंकी के पसीने चूटके थे क्योंकि वो तो एक दिन भी अंडे पर नहीं बैटी थी और उसे पूरा विश्वास था कि उसका अंडा खराब हो गया है वैसे ये तो प्रक्रती का कोई चमतकार ही हुआ है और मुझे मेरे किये की सजा मिली है और चिंकी कवी अपने जंगल वापस चली जाती है